गुड बॉर्निंग स्टुडेंट 12th Accountancy में आज अमारा टॉपिक है कोल सीन एरियर का या अदत्य आचना है तो वीडियो को स्वरू करने से पहले यदि आप अमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर दीजी देखिए तो अदत्य आचना है क्या होती कई व जैसे मान लिजी एक सेयर था उसकी कीमत 10 रुपए हैं फोर एक्जामपल इस सेयर की कीमत हमने 10 रुपए रखी तीन रुपए अप्लीकेशन पर मांगे गए तीन रुपए अलोटमेंट पर मांगे गए दो रुपए फस्ट कॉल पर मांगे गए और दो रुपए सेकंड कोल पर मांगे गए इस परकार आमने इस share के रुपय मांगे पबलिक से तो जो share older था उसने क्या कि application के रुपय दे दिये अलोटमेंट के रुपय दे दिये लेकिन जब उससे first call मांगे गए तो उसने first call के रुपय हमसे दिये नहीं या फिर second call के भी नहीं दिये या हो सकता है कभी अलोटमेंट के भी ना दिये हूँ तो जब यह रुपय नहीं देता उसे call scene area कहते हैं या अदत याचनाओं का लेखा दो परकार से किया जाता है पहला है अदत याचना खाता खोल कर opening call scene area account का अकाउंट खोल करके इस विदि में अदत याचना के खाता खोल कर उसका एक अकाउंट खोल जाता है call scene area का और उसके इसाब से entry की जाती है मैं यहाँ एक example लेता हूँ मान लिजी हमने 100 share issue की और जिसका मान लिजी रूपए इसी पर कारते तीन application पर तीन allotment पर और दो रूपए फस्ट call पर दो रूपए final call पर यह परते एक share था जो 10 रूपए का था और उसके बाद यह का जाए कि एक shareholder था उसने first call के रूपए नहीं दिये उस shareholder ने first call के रूपए नहीं दिये यहनि कि उसने first call के रूपए नहीं दिये तो क्या entry लिखेंगे सबसे पहले हम due करते हैं first call 100 shares पर तो हम क्या entry लिख हैंगे share, first call account, debit first call, देखिए 100 share हैं, 2 रुपए पर share से, 100 दूनी, 200 रुपए से due की जाएगी, पूरा कभी ये मत कर देना, कि मानली जे एक share order ने रुपए नहीं दिये, तो due ही नहीं करेंगे, due तो हमें पूरा है, जितने share हैं 100, 100 पर ही करना पड़ेगा, to share capital account, और यहां लिख देंगे, to enter, यहां लिखेंगे first call amount due, ठीक है, और उसके बाद जब ये रुपए बैंक में आते हैं, तो हम क्या लिखेंगे, bank account, debit, माली जी, एक वैक्ती, जिसके पास एक share था, single share था, उसने रुपए नहीं दिये, first call के, तो single share एक रुपए, share पर कितने रुपए नहीं दिये, दो, दो रुपए कम करके, bank में कितने आ जाएंगे, एक 108 में रुपए और यहां लिखेंगे फिर, calls in area account, calls in area account और calls in area account में दो, और उसके बाद लिख देंगे, 2 share, first call account, 2 share, first call account, 2 share, first call account और यहां उसमें रुपए लिख देंगे, 200, और इसके निच्चे narration लिखेंगे, first call, money, received on 99 shares, at the rate of 2 each, 99 share वालों रुपए दे दिये, और 2, 1 share वालों रुपए नहीं दिये, इस पर कार करेंगे, दूसरा method होता है, कि अदत याचना का खाता ने खोल कर, जब अदत याचना का खाता ना खोल जाए, यह आपके लिए optional है, बिल्कुल आपके मर्जी, आप खोल लेंगे तो भी सही है, ना खोल लेंगे तो भी, आपका answer बिल्कुल सही ही माना जाएगा, तो देखिए, इसमें क्या करेंगे, अगर नहीं खोल ना हो, तो पहले due करने की entry, as it is बिल्कुल आपसान सी, same लिख हैंगे, due करने की entry, यानिकी due की entry बिल्कुल सेम लिख हैंगे, जासी वान लिख खी थी, share, first call account, first call account, debit, 200, two share capital account, share capital account, two entry, निचे लिख हैंगे, first call due, या या भी लिख सकते हैं, first call due on, hundred share at the rate of two each, वो तो narration आपके उपर डिपेंड करता है, आपके ऐसा लिखना हो, चित समच, ब बैंक में रूपे आएंगे, तो यान लिख हैंगे, bank account, debit, कितने, वही 108 में, और two share first call account, two share first call account 108 में, as it is लिख देंगे, या लिख इंग नरेशन, first call money received on, first call money received on, 99 shares at the rate of two each, ठीक है, ये लिख दिया, दोनों में क्या फरक है, यहां आमने call scenario का account नाम लिख है, यहां आमने call scenario का नाम नहीं लिखा, लेकिन अब देखिए, दोनों में एक थोड़ी समस्या है, कि जब भी कभी, करता है, जब second call के रूपए देता है, तो यही रूपए जो अब नहीं दिये थे, दो रूपए वो तब देदेगा, कब देदेगा, second call के साथ उसके पास आ जाते हैं, तो इसमें जब ये call scenario के रूपए प्राप होते हैं, जब हमने अधतिया अचना का खाता, खोला है, तो क entry करेंगे, bank account debit, two rupees, two calls in area account, two calls in area account, और उसके आगया amount लिख देंगे, तो ये थोड़े जगें कम रहेंगे, ठीक है, जब call scenario का account खोल ला था, तो क्या लिखेंगे, two calls in area account, और जब call scenario का account हमने ना खोल ला हो, तो क्या लिखेंगे, bank account debit, two rupees, two first call account, तू फस्ट काल अकाउंट टू रूपीज ठीक है तू फस्ट काल अकाउंट तू फस्ट काल अकाउंट यहां फस्ट काल लिख देंगे यहां कोल सीन एरियर लिख देंगे कभी-कभी इन पर वो देखिए, इंट्रेस्ट भी हम ले लेते हैं, जब वो जिस किसी सेर ओल्डर ने हमें पहले रुपए नहीं दिये, मान लिजिए, for example, किसी सेर ओल्डर ने फस्ट कॉल के रुपए नहीं दिये, फस्ट कॉल पर वो सेकंड कॉल पर देता है, तो आम उससे ब्याज के रुपए ले लेते हैं, कि आपने दो महिने, तीन महिने, चार महिने लेट दिये हैं, उसके लिए आप इंट्रेस्ट के रुपए दीजिए, तो उसके लिए क्या एंट्री करते हैं, यानि कि इंट्रेस्ट ड्यू होने पर, जब इंट्रेस्ट को ड्य यू करेंगे तो entry लिखेंगे मैं यहां लिख रहा हूं उसके entry क्या entry लिखेंगे sundry member account debit sundry member account sundry members account debit to interest on calls in area to interest on calls in area account अग्थ्या ये तो इंट्रेस्ट ड्यू करने पर इंट्रेस्ट प्राप्त होगा तो क्या एंट्री लिखेंगे बैंक काउंट डैबिट तु इंटू संट्री मेंबर अंगेंबर मतलब सेरोल्ड का नाम संट्री मेंबर आमें रूपए दे माइने के अंत में या सोरी साल के अंत में जब यह जो हमें जो रुपे मिलेंगे इनेट प्रोफिट अंड लोस अकाउंट में ट्रांसफर कर देंगे उसके लिए लिखेंगे interest on, interest on calls in area account, calls in area account, debit to settlement of profit, statement of profit and loss account, statement of profit and loss account, यह जो entry है, interest की मैंने बताई है, यह सरफ knowledge के लिए बता दी, plus two की class में तो अगर मान के चलें तो इनके ज़रूरत पड़ती नहीं, वो calls in advance का interest का एक numerical मिल सकता है, plus two की से लब बस है, नहीं तो इनका calculation के entry होती नहीं, अब देखें ऐसा एक numerical लेते हैं इनका, उसको कैसे solve करते ह हम देखें, numerical यानि की practice के लिए है, यानि की चोदा नंबर क्यूशन, एक्स लिम्टिड इसू 20,000, 7% preference share of 100 each, at a premium of 6% payment were be made as follows, और वो premium पर इसू की है, रुपए 25 ओन application, छालिस ओन allotment, and 10 on first call, and 25 on final call, यानि की हमने इस परकार इस preference share को इसू के 20,000 share थे, सोग का था, 6%, सोग का 6%, यानि की सोग की 6% premium पर इसू किया, सोग का 6% निकालेंगे, तो 6 रुपए premium पर इसू किया गया है, अगर कुछ नहां का गया हो, तो premium का include माना जाता है, allotment पर नहीं तो direction दी जाती, 25 application पर आए, 6 allotment पर, 10 रुपए first call पर, और 25 रुपए final call पर, the application for 18,000 share received, 18,000 share के लिए application मिली, देखिए, 20,000 का 90%, 18,000 बनता है, गर इस एक share भी कम होता, तो allotment नहीं कर सकते थे, cancel, यानि की, जो हमारे पास application है, वो company अदिनियम 2013 के अनुसार कम से कम 90% share के लिए आना जरूरी है, हमारे पास जोब application आए, वो कम से कम 90% share के लिए आए, तो 90% 18,000 बनते हैं, हमने सभी को accept कर लिए, all the money was due, you received, accept the first and final call, first and final call पर 100 share को छोड़ कर, 100 share के share order थे, उन्होंने first and final call के रूपे नहीं दिये, तो इसके लिए परफोर्मा बनाते हैं, तो यह पहले इसमें जर्नल का परफोर्मा है, date, particulars, particulars, यहां लिखेंगे amount, debit की, और यहां लिखेंगे amount, credit की, amount, credit की, ठीक है बहुत, यहां रूपय का निसान भी बना लें आप, और यहां एक वैसे तो एक laser folio का column over बना लें, तो बिल्कुल proper journal बन जाएगा, यह journal account था, ठीक है बहुत, अब इसकी पहले entry करते है, application की date नहीं दे रखी, तो date के column को हम नहीं छोड़ेंगे, मैं यहां लिख देता हूँ, application, कि application की क्या entry होंगे, सबसे पहले लिखेंगे bank account, bank account debit, bank में कितने रुपए आएंगे, 25 रुपए पर share आएंगे, और 20,000 shares पर, 20,000 shares पर 25 दोनी, 50, यानि कि कुल मिलाक के हमारे पास application पर रुपए आएंगे, 50,000, सोई, 5,000, भाई, गलती होगे, यह 5,000,000 रुपए आएंगे, ठीक है, उसके बाद लिखेंगे, 2 share application account, share application account, application account, और application पर हमारे पास रुपए आए, 5,000, यहां लिखेंगे, application money received on, application money received on, application money received on, 20,000 preference share, 7% preference share, 20,000 preference share, 20,000 preference share, पर आमें application के रुपए मिल गए, इनको ड्यू करने के एंट्री क्या लिखेंगे, आप लिखेंगे, अब लिखेंगे, share, application account, debit, share application में हम लिखेंगे, कितने रुपए, 5,000, तू, 7% preference, 7% preference, share capital account, share capital account, और share capital account में transfer कर देंगे, रुपए 5,000, हम लिखेंगे, application money transferred to, to, application money transferred to, to preference share capital, share capital, preference share capital में हमने ये रुपए transfer कर देंगे, यहां कोई दिख्र नहीं थी, आपके 46, जिसमें 6 premium के, 20,000 share पर, तो, यहां लिखेंगे, सब से पहले due करने के entry लिखेंगे, share allotment account, share allotment account, debit, और share allotment पर कितने रुपए आ रहें, 46 रुपए और 20,000, पर 46 की और 20,000 की गुणा करके लिख देंगे, तो, 6 दूणी 12, 80 लेक, और भाई, 4 दूणी 8 लेक, 9,20,000 रुपए हमारे पास टोटल आने वाले, उसके बाद अम लिखेंगे, 2, 7% preference share capital, preference share capital, preference share capital के रुपए कितने हैं, 40 रुपए पर share, यानि 46 आ रहें, 40 रुपए पर share किसके हैं, preference share के, तो 40 से गुणा करेंगे, तो यान आ जाएंगे, आपके पास, 8 लाख रुपए किसके हैं, preference share capital के, और उसके बाद लिखेंगे, 2 security premium account, security premium, security premium के 6 से गुणा करके लिख देंगे, ये जो आपके टोटल रुपए आएंगे, 1,20,000 रुपए, ये किसके हैं, security premium के, allotment money, due, कि allotment के रुपए हमने क्या कर दिये, due कर दिये, उसके बाद ये रुपए bank में आएंगे, यहां लिखेंगे, bank account, debit, bank में कितने रुपए आएंगे, यहां तो सारे आ रहे हैं, तो आ जाएंगे, 9,20,000 रुपए, और उसके बाद यहां लिखेंगे, to share allotment account, या preference share allotment लिख सकते हैं, to share allotment account, share allotment account के यह रुपए हमने यहां लिखेंगे, 9,20,000 यहां लिखेंगे, allotment money, allotment money received on, allotment money received on, 20,000 shares at the rate of 40 each at 6% premium, या 6 रुपए, रुपए 6 premium, रुपए 6 premium लिख देंगे, यह हो गई allotment के entry, ठीक है, अब उसके बाद देखेंगे, हम कर देंगे first call के entry, ठीक है, अब एक बर क्यूशन दिखा देते हैं, या लिखा है कि 100 share वाले जो वैक्ती हैं, जिनके पास सोत थे, उसने ना तो first call के रुपए दिये और ना ही final call के रुपए दिये हैं, या second call का नाम लिखा है, final first call पर आएं 10 रुपए पर share, और final call पर आएं 25 रुपए पर share, तो देखें, आब इनकी करते हैं, entry, यहीं हमें call scenario के entry करनी है, तो देखें, यहाँ से शरू करते हैं, यहाँ लिखते हैं सबसे पहले first call के entry, first call के, ठीक है, तो यहाँ लिखेंगे share first call account, share first call account, first call due पूरे share पर करेंगे, कभी भी यह गलती ना कर दें, कि 100 रुपए नहीं दे रहे, तो सर 19,900 share पर due कर देंगे, नहीं, due कितना होगा, 20,000 share पर 10 रुपए पर share, तो 20,000 की और अगर 10 की गुणा करते हैं, तो बेटा यह आएगा आपके पास 2,00, 27% preference share capital, preference share capital, capital account preference share capital कितने होंगे, दो लाख, preference share capital लिख दे, दो लाख हम लिखेंगे, 1st call, 1st call, due on, 20,000 shares, at the rate of 10 each, परतेक पर हमने कितने रुपए मांगे, 10 रुपए, अब है call scenario, 100 shares पर calls नहीं दे, आप चाहें तो call scenario का account खोलने, चाहें तो ना खोलने, इस बार हम खोल के करवाते हैं, अगले question में, बगएर खोले बता देंगे, तो देखिए, वो पहले बता भी दिया, उसमें theoretical portion में, तो सबसे पहले लिखेंगे, बेंक अकाउंट, डेबिटा, आप बेंक अकाउंट, डेबिट लिख के, इसको खाली छोड़ दें, एक मिन्ट के लिए, फिर लिखें, calls in area account, calls in area, calls in area account, calls in area account, debit, calls in area को कितने से debit करें, 100 share पर 10 रुपए पर share नहीं आ रहे, यानि कि total कितने रुपए नहीं आ रहे बेटा, 1000 रुपए, 100 share वाले नहीं दे रहे रुपए, 10 रुपए पर share, first call पर हैं, तो कितने आ जाएंगे, 1000 रुपए, और उसके भाद यानि कि यहां लिख भी देंगे, 100 share वाले रुपए नहीं दे रहे, और first call पर कितने रुपए आ रहे हैं, 10 रुपए पर share, 22,00,000 में से 1000 कम करके, रुपए आ जाएंगे, कितने रुपए आएंगे, 1,99,000 रुपए हमारे पास आ जाएंगे, यहां लिख सकते हैं, 19,900 share पर आएंगे, 10 रुपए पर share के इस हाब से, ठीक हैंगे, 100 share वाड़े रुपए दे नहीं रहा, उसके बाद यहां लिख देंगे, 2 share first call account, 2 share first call account, और यहां लिखेंगे 2,00,000, यहां नीचे narration लिखेंगे, first call, money, received on, 19,900 share, 19,900 share at the rate of 10 each, इस सपस्ट हो गया कि 19,900 share वाड़े ने रुपए दिये हैं, 10 share वाड़ों ने नहीं दिये, 10 रुपए पर share हमने मांगे ते first call पर, अब अगर उस question में चलते हैं, तो final call पर कितने रुपए मांगे हैं, 25 final call पर कितने रुपए मांगे गैं, 25 रुपए आने वाड़े हैं final call पर, तो final call पर जो रुपए आने वाड़े हैं, 25 उसके लिए यहां लिखते हैं, second call या final call, सबसे पहले due करेंगे, वही 20,000 share पर हम यहां लिखेंगे, share final call account, share final call account, debit final call, 25 रुपए पर share, और वही यह total share थे, यहां भी लिख सकते हैं, 20,000 share पर गुणा में 25 रुपटा चल जाए, यहां आएगा total amount पांच लाग, इनकी गुणा करेंगे आप तब, 27% preference share capital account, 27% preference share capital, capital account और यहां लिख देंगे यह पांच लाग रुपए, यहां लिखेंगे, final call, due on 20,000 share at the rate of 25 each, 25 रुपए से हमने पर share पर call due कर दी, अब यह रुपए बैंक में आएंगे, तो उसी परकार लिखेंगे, आप बैंक अकाउंट डेबिट, यहां लिख सकते हैं, यहां भी 100 share वाले रुपए नहीं देर, यहां लिखेंगे, आपरे पास, नहीं आएंगे, 5,000,000 गटाजी तीन की गुणा भी कितने आएगी, 4,57,000 पर उसके बाद यहां लिख देंगे, 2 share final call अकाउंट, 2 share final call अकाउंट और final call की रुपए कितने हो जाएंगे, यहां लिख देंगे, हम 5,000,000, यहां नरेशन लिखेंगे नीचे, यहां लिखेंगे,